ठीक है, तो चार से पाँच मिनट जो है लेट हो गया हूँ मैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, अपन जो है session को स्टार्ट कर रहे हैं बस। हाँ भाई, Electromagnet का लेक्चर लाइव हो चुका है। दिख रहा हूँ नहीं दिख रहा तुम लोग को? मैं चला नहीं चला, चल गया। चलो बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। जो है मैंने, अ, session का लिंक भी जो है शेयर कर दिया है। बहुत सारे जो बच्चे हैं वो एक साथ अभी आ चुके हैं, मैदान में कूद चुके हैं, ठीक है। तो रचित, नीतीश, अंशप्रीत, हेलो हेलो एवरीवन, ठीक है, आ गए बेटा, आ गए। रमेश हाय बेटा, साकेत, ठीक है यार, हो जाता है यार। अब देखो मैं पंचुअल आ जाता तो मैं पीपीटी के अंदर कुछ अच्छी चीजें डाल रहा था, वो नहीं डाल पाता, ठीक है। तो कभी कभार हो जाता है दो तीन मिनट, ठीक है, तो माफ कर दिया करो ऐसे में, ठीक है। चलो यार, नमस्ते नमस्ते एवरीवन, हेलो हेलो एवरीवन, ठीक है। So let's start this. Hi hi, I am Tanmay here, hi Tanmay, ठीक है, पहचान गया बेटा, ठीक है। जितने भी बच्चे हैं welcome to Unacademy studios, Let's Crack Foundation and NTSE। बच्चों आज की जो क्लास है, ये जो क्लास हम आज पढ़ने वाले हैं Electromagnet एंड इलेक्ट्रिक बेल के बारे में मैं आपको आज समझाने वाला हूं। बहुत इंपॉर्टेंट चीजें, बहुत शानदार आसान आसान सी चीजें हैं, ध्यान से फोकस होके पढ़ना। बहुत बच्चे हमेशा हर session में चाहते हैं कि मैं हर session में आके strategy ही बताता रहूं, ये पॉसिबल नहीं है। तो मैं जो है कमेंट्स पढ़ूँगा ही नहीं, ऐसे कमेंट्स जो चीजें हमें क्लास के फ्लो से डिस्ट्रैक्ट कर रही है, तो आप बुरा नहीं, नहीं माने अगर आपका कमेंट स्किप हो रहा है तो। तो बहुत सारे बच्चे जो Electromagnet के अलावा कुछ और सवाल कर रहे होंगे, कुछ और चैप्टर्स की बातें करना चाह रहे होंगे बीच-बीच में, या फिर कोई ऐसी बातें की strategy क्या हो, कैसे करूँ, कब करूँ, सब बच्चे टेलीग्राम या कॉन्टैक्ट नंबर पे गाइडेंस ले, ठीक है। यहाँ Electromagnet पढ़ेंगे और वही पढ़ने आए हैं। इस टीम को आप जानते हैं, सुपर ऑसम टीम, जो कोटा राजस्थान के एक्सपर्ट टीचर्स हैं, आपको यहाँ पर मेंटरशिप एंड गाइडेंस प्रोवाइड कर रहे हैं। NTSE, IJSO, ऐसे जितने भी एग्जाम्स होते हैं प्रेस्टीज exam, साथ साथ में आईआईटी फाउंडेशंस आपके क्रिएट कराने में हम सब आपकी मदद यहाँ पर कर रहे हैं। यूट्यूब पे भी आपको पढ़ाते हैं, प्लस प्लेटफॉर्म पे भी पढ़ाते हैं। बच्चे सोचते हैं सर प्लस का क्या फायदा जब यूट्यूब पे ही पढ़ा देते हो, तो यार ठीक है, पर्सनल मेंटरशिप और अगर ग्रूमिंग अगर आपको चाहिए, यार सर मुझे जो है क्लास के अंदर सवालों को सॉल्व करने के और तरीके सिखाएँ, मेंटरशिप मिले, स्टडी मटेरियल मिलने के बाद उसका डिस्कशन भी हो, तो उसके लिए बच्चों प्लस पे आना पड़ेगा आपको। प्लस प्लेटफॉर्म पे ये सारे टीचर्स जो है बिल्कुल आपकी मदद करेंगे। और प्लस पे आने के लिए आप आर ए लाइव कोड का इस्तेमाल करें, ये जो कोड मैंने बताया आपको, इस कोड का इस्तेमाल करें, टेन परसेंट भी डिस्काउंट मिलेगा। साथ साथ में मैं आपको मेंटरशिप भी प्रोवाइड करूँगा। बहुत सारे बच्चे मुझे मैसेज करते हैं कि सर मंडे को तो NTSE की क्लास हुई ही नहीं सर, हमारा जो है आप जो है एनएसईपी का जो है क्लास इलेवेंथ का लेक्चर लिए ही नहीं मंडे को। तो बेटा शेड्यूल प्लीज ध्यान से देख लो, शेड्यूल ध्यान रखो। आपके जो मैसेजेस हैं मैं उनका रिप्लाई कर देता हूं। ऑब्वियसली जो है मैं लेट तो होता ही हूं रिप्लाई करने में, बिकॉज मैं पूरे टाइम टेलीग्राम नहीं चला सकता, ठीक है। तो आप एक चीज ध्यान रखें, अगर आप मेरे को कोई मैसेज कर रहे हैं टेलीग्राम पे तो एक दिन का वक्त दें पूरा, ठीक है। बहुत सारे बच्चे ऐसे मैसेज करते हैं सर अर्जेंटली प्लीज रिप्लाई, ऐसा कुछ पॉसिबल नहीं हो पाता यार बच्चों एकदम से, ठीक है। अगर मैं अर्जेंटली लेके बैठा रहूंगा तो आपके लिए पीपीटीज और कंटेंट कब क्रिएट किया जाएगा, आपके लिए जो सारी चीजें क्रिएट करनी है, सारी पढ़ानी है, हम उसी में व्यस्त रहते हैं। तो शेड्यूल आप अपने आप देखें, ध्यान से देखें, ठीक है। देन इसके बाद फाउंडेशन NTSE का Subscription लें। गेट Subscription पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, सबसे पहली चीज मैं आपको मेंटरशिप प्रोवाइड करूंगा Unacademy foundation and NTSE platform पे, ठीक है। इसके साथ क्या है, आपको स्टडी मटेरियल देंगे और उस स्टडी मटेरियल को डिस्कस भी करेंगे। स्टडी मटेरियल मार्केट में अताह पड़ा हुआ है, ठीक है। फ्री बुक्स आप डाउनलोड करते ही जाओ, करते ही जाओ, बट उसको सॉल्व करवाने वाला अगर आपके पास कोई भी एक मेंटर है तो आप बिल्कुल सही ट्रैक पे हैं। स्टडी मटेरियल लेके रखने से सिलेक्शन नहीं होता है, उसको करना है और उसके डाउट्स को डिस्कस करना है। वो स्टडी मटेरियल और डिस्कशन Unacademy प्लेटफॉर्म पे हर चौथी क्लास डाउट डिस्कशन क्लास है। पांचवी चीज जो है, मतलब चौथी ही चीज है ये, ठीक है। चौथी चीज जो है आपको जो है जितने नंबर ऑफ टेस्ट पेपर्स आपको देने हैं आप दें वहां पर। बहुत सारे एडुकेटर्स, एटलीस्ट 50 से 60 एडुकेटर्स जो है आपको Unacademy फाउंडेशन पे पढ़ा रहे हैं। आप जिसके भी कोर्स में इंटरेस्टेड हैं, जो भी आपके मन को भा रहा है, जो भी टीचर, ठीक है, उसकी क्लास में जाएं, क्लास अटेंड करें, ठीक है, और उसके जो प्रैक्टिस पेपर्स हैं वो जरूर करें, ठीक है। तो हर एक एडुकेटर आपके लिए मेहनत करके पेपर्स जो बनाते हैं, प्लीज अगर आपको पेपर लेवल पसंद आ रहा है, अच्छा लग रहा है, तो उसके सारे पेपर अटेंड करें आप, ठीक है। तो ये पांच बेनिफिट्स बताए। कभी session मिस हो जाता है तो आप प्री रिकॉर्डेड वीडियोस जो है, प्री रिकॉर्डेड मतलब जो प्रीवियसली रिकॉर्डेड वीडियोस है, उनको भी आप जाकर देख सकते हैं। तो ऐसा बहुत बार होता है अगर आप एक टीचर के साथ ट्यूनिंग में बैठ जाते हैं, ठीक है। देखो यार, बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर वो टीचर बेस्ट है, वो टीचर बेस्ट है। मेरा एक चीज मानिए, जो भी आपके लिए मेहनत कर रहा है वो बेस्ट है, ठीक है। अगर आपको उससे समझ नहीं आया तो आप किसी दूसरे टीचर से पढ़ लें, ठीक है। ऐसा ना कहा कहां करें बच्चे, बहुत सारे बच्चे कह रहे होते हैं कि ये टीचर नहीं अच्छा नहीं अच्छा, सब टीचर अच्छे हैं, ठीक है। अगर आपको जो भी भा रहा है, जो आपके मन को भा रहा है, उससे पढ़ते चले, ठीक है। ये ट्यूनिंग वाली बात होती है, इसे कहते हैं रेजोनेंस, ठीक है, जहां फ्रीक्वेंसी मैच करती है, ठीक है, जहां फ्रीक्वेंसी मैच करे वहां पढ़ते चले। तो ये सारी जब बातें जो है मैंने आपको बताई Unacademy प्लेटफॉर्म के बारे में, ठीक है। देन लर्निंग ऐप डालना और इसके थ्रू खटाखट अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू चलने देना, ठीक है। लैपटॉप डेस्कटॉप नहीं है तो टेंशन कभी लेंगे नहीं हम, मोबाइल के थ्रू जो है सारी एजुकेशन को हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। देन इसके अलावा फाउंडेशन, यार दो साल का फाउंडेशन जो है इक्कीस हजार रुपए, एक साल का फाउंडेशन जो है सत्रह हजार पांच सौ रुपए। ये सुपर ऑसम कोड जो है, कूल जो कोड बिल्कुल आप लोग के लिए बनाया गया है, आर ए लाइव, ठीक है। जब भी कभी दिक्कत हो, जब भी कभी टेंशन हो, आपको समझ नहीं आ रहा है कौन सा कोड जो है Unacademy पे यूज करना है, कुछ समझ में नहीं आया तो आर ए लाइव यूज कर डालो, ठीक है। एंड ये जो परम सत्य है कोड, इसकी वजह से टेन परसेंट भी डिस्काउंट हुआ, अठारह हजार नौ सौ में आपको जो है इक्कीस हजार का जो है अठारह हजार नौ सौ में, एंड जो सत्रह हजार पांच सौ है वो पंद्रह हजार सात सौ पचास में आपको Subscription अमाउंट यहां पर पड़ जाएगा। बहुत सारे बच्चों को मैं बता देता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो है, क्रेडिट कार्ड के जरिए जो है इजी ईएमआई ऑप्शन से जो है आप यहां पर जो है अपनी जो है इस पेमेंट को दे सकते हैं, ठीक है। पार्ट पार्ट में तोड़ के क्रेडिट कार्ड पे ईएमआई अवेलेबल है और एचडीएफसी डेबिट कार्ड पे अवेलेबल है, ठीक है। ये सारी बातें बताई, फिर भी किसी बच्चे को ऐसा है कि सर मुझे तो पर्सनली ही पूछना है, ठीक है, Subscription के बारे में, तो टेलीग्राम एंड कॉन्टैक्ट नंबर जिंदाबाद, ठीक है। चलो यार, अब जो है Electromagnet एंड इसके आगे एक चीज यूज कर दे, ऐड कर देते हैं, इलेक्ट्रिक बेल। यार बड़ी काम की चीज है इलेक्ट्रिक बेल, ठीक है। ये घंटी जो है ये कैसे बजती है, क्या मैग्नेटिज्म का कॉन्सेप्ट इसके अंदर लग रहा है, आज ये दोनों चीजें समझने वाले हैं, हम जानने वाले हैं कि कैसे ये चीजें की जाती है। Okay, so let us start this session. NTSE stage 1, ये जो चैप्टर है Magnetism, Magnetism को बच्चों जनरली तीन टुकड़ों में तोड़ा जाता है। सबसे पहले आप स्टडी करते हैं मैग्नेटिक फील्ड की, ठीक है, उसके बाद आप स्टडी करते हैं फोर्स की कि फोर्स कैसा लग रहा है, एंड में आप स्टडी करते हैं इंड्यूस्ड करंट की, ठीक है, इसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन कहा जाता है, आई की स्टडी करते हैं। आज के लेक्चर के समाप्त होते ही हम बी को कंप्लीट कर देंगे। इसके बाद एटलीस्ट तीन से चार लेक्चर आपके फोर्स के ऊपर आएंगे, तीन मान के चले, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तीन लेक्चर्स इस पे लेके आएंगे हम आपके लिए। Then उसके बाद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन चालू होगा। तो आज जो है इसका समाप्त कर देंगे, खात्मा करने वाले हम, मैग्नेटिक फील्ड खत्म कर देंगे। Then इसके बाद देखो good bye question, last class का गुड बाय क्वेश्चन आपको ये दे रखा था, मुझे याद है मैंने लास्ट क्लास में क्वेश्चन दिया है, जरा इसका आंसर बताएं, जल्दी से बताएं क्या आंसर है, ठीक है, जल्दी से इसका आंसर बताएं क्या आंसर आ रहा है। जितने भी बच्चे हाय कह रहे हैं, हाय हेलो, सबको हाय हेलो मैंने कह दिया है यहाँ पे, प्लीज इस पे फोकस करें। इसके अलावा जो है चैटों को जो है बिल्कुल बंद कर दें यार, चैटों पे ध्यान नहीं दिया जा रहा है, ठीक है। आप सिर्फ टेलीग्राम पे या फिर कॉन्टैक्ट नंबर पे बात करें, धड़ाधड़ चैट बॉक्स में कमेंट करने का कोई भी रिजल्ट नहीं मिलेगा। इसका आंसर, ठीक है, एब्सोल्युटली करेक्ट। एक बच्चे ने बोला कि मेरे हिसाब से जो उसने आंसर दिया है बिल्कुल सही आंसर दिया है, ठीक है, उसने लिखा है मेरे हिसाब से थ्री मिनट बाय आर, ठीक है, मिलता जुलता कुछ आंसर है यहां पर जो है हम दे सकते हैं कैसे। Wire is shown in the figure carries a current I. देखो यार बच्चों, अगर एक वायर होता है, अगर उसकी एक्सिस की अपन बात करें, वायर की एक्सिस जो है वायर की एक्सिस पे कोई भी मैग्नेटिक फील्ड नहीं होता, मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू जीरो होती है। तो इसकी वजह से और इसकी वजह से कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं है। आपको एक लूप दिखाई दे रहा है, लूप के नंबर ऑफ टर्न्स कितने हैं यहाँ पर, थ्री फोर्थ टर्न्स है यहाँ पे, थ्री फोर्थ टर्न्स यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। मैग्नेटिक फील्ड का जो फॉर्मूला है, आप बोलेंगे सर ऐसे देखो, ये आपने सिखाया है लास्ट क्लास में, करंट ऐसे घूम रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड्स, ठीक है, तो इनवर्ड्स का सिंबल ये। सर फॉर्मूला जो होता है वो ये होता है mu naught N I divide by two R at the centre. तो आप बोले सर एन की जगह डालें three fourth, four into two R. So your final answer is three mu naught I upon eight R. That's how you can give the answer. ये रहा बच्चों आंसर, ठीक है। तो ये आंसर से जो है आपने यहां पर आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट जो है अभी हम थ्योरी पढ़ते हैं, कुछ जो बातें हैं Electromagnet क्या है, ठीक है। Electromagnet पढ़ाने से पहले मैं आपको बताता हूं, आप सबको लास्ट क्लास का सोलेनॉइड बिल्कुल याद है, ठीक है। तो ध्यान से इस चित्र को देखें, ठीक है बच्चों। अगर कमेंट्स पढ़े जाएंगे ना क्लास में तो इसका फ्लो टूटता है और उतनी ही खराब पढ़ाई होती है, तो मैं आपकी पढ़ाई खराब ना हो इसलिए एक भी कमेंट नहीं पढ़ूंगा आज की क्लास में, है ना। देखना ध्यान से, जो बच्चा सीरियसली ये समझने आया है वो समझ सकता है ना। तो देखो यार ध्यान से, आपने क्या किया, एक कोर लिया, ठीक है, इसे कहते हैं कोर मटेरियल। कोर मटेरियल जो है हम जनरली Electromagnet के अंदर सॉफ्ट आयरन कोर लेते हैं। कुछ बच्चों के दिमाग में तुरंत लिखते से ही डाउट उत्पन्न हो जाएंगे, तुरंत चालू हो जाएंगे, सर सॉफ्ट का मतलब क्या है कि ये बहुत सॉफ्ट है? नहीं बच्चों, ऐसा नहीं है। सॉफ्ट का मतलब क्या होता है, इसके अंदर जो होते हैं मैग्नेटिक पार्टिकल्स होते हैं। स्टार्टिंग में आपको सिखाया था मैंने, किसी भी ऑब्जेक्ट के अंदर मैग्नेटिक पार्टिकल्स होते हैं ऐसे, ठीक है। आयरन, कोबाल्ट, निकल, ये सारे जो है मैग्नेटिज्म प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो रैंडमली ऐसे मैग्नेटिक पार्टिकल्स इसके अंदर ऐसे अरेंज्ड होते हैं, ठीक है। जैसे ही आप सॉफ्ट आयरन कोर को मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखते हैं, इसके अलाइनमेंट्स जो होते हैं, ये अलाइनमेंट, अब देखो ये टेढ़े मेढ़े ऐसे अरेंज्ड है, ये रैंडमली अरेंज्ड है, रैंडम अरेंजमेंट है इसके अंदर। जैसे ही आप इसे मैग्नेटिक फील्ड में रखेंगे ये फटाफट से अलाइन हो जाएंगे, ऐसे सारे के सारे सीधे हो जाएंगे, मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में अपने आप को अलाइन कर लेते हैं ये, ठीक है। वो अलाइनमेंट कैसे होता है, कब होता है, थोड़ा सा अपन समझेंगे। बट सॉफ्ट का मतलब बच्चों ये नहीं है कि वो बहुत सॉफ्ट है वो दब जाएगा, ऐसा नहीं है। सॉफ्ट का मतलब ये है कि वो अलाइनमेंट बहुत आसानी से कर लेता है। इनके कुछ टेक्निकल नाम दिए गए, उनको अभी बिल्कुल आप पढ़ने वाले हैं। तो देखो इसमें वायर की वाइंडिंग कैसे करी। अब देखो ये तो एक सॉफ्ट आयरन कोर ले लिया हमने, कोर का मटेरियल ले लिया, इसके चारों तरफ वायर की वाइंडिंग ऐसे करो यार। देखो ये, अब ये यहां से पीछे गया, पीछे से ऐसे, फिर ये ऐसे निकला वापस ऐसे। बड़ा ही बड़ा ही खूबसूरत सा चित्र बनाने की कोशिश की जा रही है आपके लिए।
आई होप जो है इस चित्र की जो फीलिंग है जो बिल्कुल सब लोग को आ रही होगी उनके मन में। बड़ा ही खूबसूरत चित्र बनाया जा रहा है, वापस मेहनत की जा रही है इसके लिए आपके लिए, ठीक है। तो जरा समझने की कोशिश करें, ऐसे जो है ये वाइंडिंग कर रखी है, ये जो डार्क वाला वायर है ये बाहर की तरफ है ऐसा, ठीक है। आपने बोला सर ये जो है आपका वायर खत्म, ये ऐसा नीचे, सर ये पीछे से ऐसे वायर जो है, ये जो है ऐसे आया, पीछे से आ रहा है, ठीक है। तो आप बोलेंगे सर ये ऐसा, ये पीछे से ऐसा, बैटरी आपने कनेक्ट कर दी, ठीक है। अगर एक पर्सन यहां पर खड़ा है, यहां पर खड़ा है, तो उसे कैसे दिख रहा है, यहां वाले को कैसे दिख रहा है? तो वाइंडिंग पीछे से लाई, ऐसे करिए, ऐसे करिए, ऐसे करिए, ऐसे ऐसे रोटेट करते गए और आगे होके ऐसे निकाल दी। तो आपने बोला कि सर करंट ऐसे जा रहे हैं, current is flowing in this direction. जरा फटाफट से बताओ, आप यहां पे खड़े हो, आपको करंट कैसे दिखाई दे रहा है? पीछे से आया, पीछे से आके जो करंट है इस तरह से डाउनवर्ड डायरेक्शन में यहां से गया, ठीक है, फिर ये ऐसे जाके फिर ऐसे ऊपर गया, ऐसे गया, ऐसे ऐसे करते हुए यहां से बाहर आ गया। आप यहां खड़े हो, आपका कैसा करंट का डायरेक्शन दिखाई दे रहा है, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज? जल्दी से बताओ। नहीं नहीं, ध्यान से, ध्यान से देख के, एंटी नहीं है बच्चों आपकी बार, एंटी नहीं है, समझ समझ के बताना। ऐसे खड़े हो, इमेजिनेशन करना कि सर ऐसे ये जो है वायर पीछे की तरफ गया है, ऐसे पीछे, और ये आगे से ऐसे हुआ, ये कैसे दिख रहा है सर? ये क्लॉकवाइज दिख रहा है। जो भी बच्चे क्लॉकवाइज कह पा रहे हैं बिल्कुल सही बात दी कि इधर से क्लॉकवाइज दिखा, तो आप बोलेंगे सर इधर जो है साउथ पोल बन गया। सर इधर खड़े होके देखें जरा, इधर खड़े होके देखते हैं यहां से क्या दिख रहा है। सर ये देखो ऐसे पीछे से निकल के ऐसे बाहर की तरफ ऐसे आया, पीछे से निकला ऐसे बाहर की तरफ ऐसे गया, तो ये सर क्या है, ये नौ बज गए, बारह बज गए, ठीक है, इस तरह से ये तीन बज गए, ऐसे ऐसे घूम रहा है ये, मतलब तीन बज गए, बारह बज गए, नौ बज गए, ऐसे घूम रहा है। तो ये एंटी, इधर से एंटी आपको साफ साफ दिख रहा होगा, तो ये नॉर्थ पोल बन गया, ठीक है। अब देखो बच्चों हुआ क्या यहां पर, ये सोलेनॉइड का नॉर्थ और साउथ तो बनना किसके हाथ में था, ये बैटरी के हाथ में था। बैटरी की वजह से एक नॉर्थ पोल बना, एक साउथ पोल बना, इसकी वजह से क्या हुई, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस प्रोड्यूस होनी चालू हो गई। मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को जो है बड़ा अच्छे से चित्र के अंदर दिखाते हैं, येलो कलर में आपको दिखाते हैं, ये देखो, ये ऐसी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, ये ऐसे जा रही है, नॉर्थ पोल से बाहर निकल रही है, यहां से जो है अंदर की तरफ एंटर कर रही है ऐसे, ठीक है, और मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसे ऐसे अंदर एंटर कर रही है, ऐसे बाहर जा रही है, ठीक है। सिमिलरली यहां भी ऐसी, ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन, नॉर्थ से सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बाहर निकल रही हैं ऐसे ऐसे, और सर ये पीछे की तरफ जा रही है, साउथ से जो है अंदर की तरफ एंटर कर रही है। तो ऐसे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आप बोलेंगे चारों डायरेक्शन में इस तरह से यहां पे निकल रही है। This is exactly looking similar like solenoid, ठीक है। अब इसके अंदर क्या हुआ, कोर के अंदर क्या होता है ध्यान से देखना, ये जो कोर होता है ना, इसके अंदर ऐसे पार्टिकल्स हैं, रैंडमली अरेंज पार्टिकल्स हैं। अब ये अपने आप को मैग्नेटिक फील्ड में अलाइन कर लेंगे। मैग्नेटिक फील्ड किधर है, इस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड है, अंदर की तरफ, ठीक है। ये जो अंदर वाला पार्ट है इधर मैग्नेटिक फील्ड है, ऐसे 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 ऐसे, ठीक है। तो ये जो पार्टिकल्स है सारे अपने आप को इस डायरेक्शन में अलाइन कर लेंगे कुछ इस तरह से, ठीक है। तो सारे पार्टिकल्स ऐसे हो जाएंगे, देख रहे हो सारे पार्टिकल्स अपने आप को इस डायरेक्शन में अलाइन कर लेंगे in the direction of magnetic field, ठीक है, in the direction of magnetic field. तो आपने क्या देखा सर, सबसे पहली बात सोलेनॉइड की मैग्नेटिक फील्ड तो थी ही सही, तो मैग्नेटिक फील्ड जो थी सोलेनॉइड की वजह से पहले से थी। अब क्या हो गया सर, यहाँ पे, यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड एक और ऐड हो जाएगी। कौन सी मैग्नेटिक फील्ड सर? ये सॉफ्ट आयरन कोर की वजह से जो पार्टिकल्स ऐसे अरेंज हुए हैं, इनके अरेंजमेंट की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड बन रही है, ठीक है, तो प्लस मैग्नेटिक फील्ड जो आपकी सॉफ्ट आयरन कोर ने प्रोड्यूस करी, ठीक है। तो सॉफ्ट आयरन कोर की क्या प्रॉपर्टी होती है, उसके पार्टिकल्स फटाफट से खटाखट ऐसे अरेंज हो जाते हैं। इनको कुछ टेक्निकल नाम्स दिए गए हैं, इनको जो नाम दिए गए मैं आपको बता देता हूं, थोड़ी देर में पढ़ाने वाला हूं। रिटेंटिविटी, कोर्सिविटी, सस्पेक्टिबिलिटी, ठीक है, ये कुछ नाम जो है ये दिए गए हैं, रिटेंटिविटी, कोर्सिविटी, तो थोड़ी देर में आपको बिल्कुल मैं समझाने वाला हूं। तो थोड़ा Electromagnet की मैंने आपको फीलिंग दिलाई कि किस तरह से यहां पर इनके अरेंजमेंट की वजह से सोलेनॉइड की मैग्नेटिक फील्ड तो जैसी थी वैसी की वैसी रही, ये रही, इसके अंदर सॉफ्ट आयरन कोर की वजह से एक और मैग्नेटिक फील्ड आकर ऐड हो जाती है। So the value of magnetic field increases, that is the benefit of soft iron core. अगर कोई बच्चा सोच रहा होगा सर सॉफ्ट आयरन कोर की जगह कुछ और रख दिया तो क्या, यहां पर आप स्टील भी रख सकते हैं, ठीक है। स्टील की वजह से क्या होता है, ये जो अलाइनमेंट है ये बहुत स्लोली होता है, समय बहुत ज्यादा लेता है, तो इसकी वजह से हम स्टील यूज नहीं करते। और जैसे फिर आप Electromagnet को ऑफ करोगे, ऑफ कैसे कर सकते हो, यहां पर एक की लगी होगी, जैसे इसको ऑफ करोगे तो स्टील के पार्टिकल्स धीरे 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 सीधे होते हैं। मतलब ऐसे ओरिएंटेशन करने में स्टील टाइम भी ज्यादा लेता है और वापस नॉर्मल आने में टाइम वापस ज्यादा लेता है, तो स्टील हमारे काम का नहीं है। सॉफ्ट आयरन कोर में क्या होता है, जैसे ही आपने करंट पास किया सीधे एकदम से सीधे अलाइनमेंट में आ जाते हैं, दैट इज द प्रॉपर्टी, ऐसे अलाइनमेंट में आ जाते हैं। और जैसे आप करंट ऑफ करते हैं तो वापस वो रैंडम हो जाते हैं, ऐसे रैंडम हो जाते हैं। That is why steel is an important, sorry, soft iron core is an important element here, because soft iron core के अंदर अलाइनमेंट्स जो है क्विकली हो जाते हैं। इससे क्या फायदा होता है अभी आपको समझ में आ जाएगा। जस्ट इमेजिन करो आपको Electromagnet बनाना था। पहली बात, Electromagnet क्या होता है, एक टेम्परेरी मैग्नेट होता है। Electromagnet is a temporary magnet. अगर आपने जैसे इस करंट को ऑफ किया उसके बाद जो इनर मटेरियल है वो मैग्नेट ही रह गया, तो अपना तो नुकसान हो गया। हमें क्या चाहिए था, टेम्परेरी मैग्नेट। तो जैसे ही करंट ऑफ कर रहा हूं तो ये जैसे तुरंत ऐसे अलाइन हुए थे, करंट ऑफ करते ही तुरंत ऐसे हो जाने चाहिए। ऐसी property soft iron core exhibit करता है। अब जरा थोड़ा डिटेल पढ़ते हैं, थ्योरी पढ़ते हैं, यहाँ क्या लिखा हुआ है, तो ध्यान से देखो। डेफिनेशन क्या है, सोलेनॉइड को डिफाइन कैसे किया गया है। सोलेनॉइड को डिफाइन ऐसे किया गया है, strong magnetic field produce inside a solenoid can be used to magnetize a piece of Magnetic material like soft iron. अब देखो यहाँ लिखा है सोलेनॉइड की मैग्नेट की वजह से मैग्नेटाइज किया। यही बात मैंने आपको बताई थी, सोलेनॉइड की एक मैग्नेटिक फील्ड थी, ये येलो कलर की लाइन जो आपको दिख रही है, इसकी वजह से आपने सॉफ्ट आयरन कोर को मैग्नेटाइज कर दिया। This process where the random particles arrange like this, random particles ऐसे अपने आप को अरेंज कर लेते हैं, this is known as the process of magnetization. आपने एक ऐसा मटेरियल जो पहले मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज को एग्जिबिट नहीं कर रहा था, उसके अंदर अलाइनमेंट को ऐसा कर दिया, now it is exhibiting the property of magnetism. ठीक है, तो मैग्नेटाइज आपने कर दिया है यहाँ पे। When placed inside the solenoid, ऐसे मैग्नेटाइज हो जाता है। The magnet so formed is known as electromagnet. जरा देखते हैं प्रिंसिपल क्या है। It works on the phenomena of magnetic effect of current. Current जो है मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस करता है, इसके ऊपर जो है Electromagnet वर्क कर रहा है। Construction, it consist of a large number of turns of an enameled thick copper wire. बच्चों इनेमल्ड का मतलब होता है कोटेड, कोट जिसको कोटिंग जिसकी करी होती है। कोटिंग क्यों कर रहे हैं हम बात कर रहे हैं, अगर कोटिंग नहीं करी होती तो ध्यान से समझना, कोटिंग अगर नहीं करी होती तो ये ब्लैक वायर जो है आपस में टच हो रहे होते, टच होने की वजह से करंट ऐसे गोल गोल क्यों घूमता, करंट तो सीधा चला जाता सरफेस से। समझ रहे हो मेरी बात को? ये जो ब्लैक कलर के ऐसे वाइंडिंग कर रखी है आपने, वाइंड वाइंड ऐसे राउंड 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 घुमा रखे, अगर ये सब एक दूसरे को टच कर जाएँगे, अगर ये टच कर जाएँगे तो करंट तो ऊपर ऊपर से चला जाएगा, करंट काय को गोल गोल घूमेगा। तो इसको प्रॉपर गोल गोल घुमाने के लिए करंट को हम क्या करते हैं, यहाँ पर कोटिंग ऑफ वायर करते हैं। यहाँ पर जो मैंने आपको बताया यहाँ पे कि कोटिंग ऑफ वायर आप करके रखते हैं। Thick copper wire wrapped very closely on a soft iron core. एक सॉफ्ट आयरन कोर पे आप ऐसी रैपिंग कर देते हैं। Soft iron is chosen because it loses all its magnetism when the current is switched off. ठीक है, यही बात मैंने आपको बताई। जैसे ही आप करंट को ऑफ करेंगे, ये जो ऐसे आपने अलाइनमेंट किया है, वापस से ये ऐसा डिस्टर्ब्ड अलाइनमेंट हो जाएगा, ये रैंडम रैंडम अरेंजमेंट हो जाएगा, और रैंडम अरेंजमेंट में कभी भी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस नहीं होती है। ऐसे अरेंजमेंट की वजह से इसकी खुद की एक मैग्नेटिक फील्ड आ जाती है, तो क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रॉन्गर हो जाती है। ये बात हमने पहले भी करी है यहाँ पे देखो। And some other factors which you will study in the higher classes. ये हायर क्लासेस वाली जो बात है, मैं थोड़ा सा आपको इसको डिफाइन करूँगा, समझाऊँगा एंड में, session के एंड में। तो इनके नाम बता देता हूं, इनके नाम है रिटेंटिविटी एंड कोर्सिविटी। मैं इनको समझाने वाला हूं आपको कि ये क्या है, ठीक है। Then their shapes and size depends upon the purpose for which they are to be used. तो Electromagnet के शेप एंड साइज डिपेंड करते हैं कि हमें किस पर्पस के लिए यूज करना है। देखो, अगर आपको क्रेन बनानी है, जो ऐसे मटेरियल जो है उसको यहाँ पर सेपरेट करे, जो प्रॉपर्टीज जो, uh, like iron, cobalt and nickel, अगर ऐसे डस्ट पार्टिकल में मिले हुए उनको अगर आपको सेपरेट करना है गार्बेज में से, तो आपको ऐसी यूज करनी पड़ेगी। अगर आपको इलेक्ट्रिक बेल के अंदर यूज करना है तो इलेक्ट्रिक बेल भी मैं आज पढ़ाऊँगा आपको। इलेक्ट्रिक बेल के अंदर हॉर्स शू मैग्नेट यूज होती है। हॉर्स शू कैसी दिखती है आप सब लोग को पता है, हॉर्स शू ऐसी दिखती है। तो ये जो है इलेक्ट्रिक बेल के अंदर इस्तेमाल होती है। ये बात हमने बताई। ये देखो वही चीज बता रखा है, इनेमल्ड कॉपर वायर। इनेमल्ड का मतलब कोटिंग किया हुआ, ऐसे इन्होंने रैप कर दिया है यहाँ पे। यहाँ अगर आके मैं खड़े होके देख रहा हूँ, यहाँ पर मुझे दिख रहा है जो करंट है वो ऐसे जा रहा है, तो ये एंटी क्लॉकवाइज दिख रहा है, तो ये नॉर्थ पोल बना रखा है इन्होंने। यहाँ पर अगर मैं खड़े होकर देख रहा हूँ तो पीछे से आ गया, ऐसे आया, तो ये साउथ दिख रहा है मेरे को। तो ये जो है यहाँ पर दो मैग्नेटिक फील्ड आ जाती है, एक तो magnetic field due to solenoid, ठीक है, जो तो आनी है करंट की वजह से, plus magnetic field due to soft iron core, ठीक है। ये मैग्नेटिक फील्ड कहाँ से आई है? ये मटेरियल जो है मैग्नेटाइज हुआ है, ठीक है, soft iron core get magnetized by the help of, by the help of magnetic field of solenoid. Solenoid की मैग्नेटिक फील्ड की वजह से ये मैग्नेटाइज हुआ है। आई होप ये बात समझ में आई होगी, ठीक है। अब देखो इसके वर्किंग और एप्लीकेशन अभी देखने से पहले फिर बता रहा हूँ, अगर आपने इससे रिलेटेड डाउट पूछा तो मैं पढ़ूँगा, वरना स्किप। किसी को कोई डाउट है तो इससे रिलेटेड लिख सकता है वो। चेस गो सिद्धांत श्रीवास्तव, स्पैम मत कर बेटा, स्पैमर्स को तुरंत ब्लॉक कर दिया जा रहा है, पता है आपको। और ये मॉडरेटर्स जो हैं, मॉडरेटर्स जो हैं स्पैमर्स को तुरंत ब्लॉक कर देते हैं। मैं सिर्फ इससे रिलेटेड डाउट पूछने को कह रहा हूँ बच्चों आपको, है ना। स्पैम होता है एक कमेंट को बार बार लिखते जाना, उसको मॉडरेटर ने हाइड कर दिया उस पर्सन को। बच्चों फिर से आपसे कह रहा हूँ, सिर्फ जो पढ़ाया है इससे रिलेटेड डाउट पूछो, बाकी मत पूछो यार। सोलेनॉइड का मतलब पुरानी क्लास देखनी पड़ेगी, नहीं बता सकते बेटा। नल पॉइंट्स की यहाँ पर डिस्कशन नहीं की गई है, पहले ये पढ़ लो उसके बाद बात करेंगे। रैंडम पोजीशन नहीं है, रैंडम अरेंजमेंट है, प्लीज वर्ड्स को जो है ध्यान से देखो। वायर में मैग्नेटिक फील्ड जीरो क्यों होगा, good bye question. Last class में जाके मैग्नेटिक फील्ड ऑफ वायर पढ़ो, नहीं बता सकते अभी। Soft iron core, uh, difference in magnetic field increase करता है, डिफरेंस वाली बात नहीं कर रहे हैं यहाँ, साफ साफ बताया है कि ऐड हो रहा है वो। फ्लेमिंग्स रूल नहीं पढ़ाया है, नहीं पढ़ा सकते बेटा अभी। प्लीज यार सेशन को सेशन की तरह चलने दो। एक भी बच्चे ने ऐसा कमेंट नहीं किया है जिसको इसमें कोई भी डाउट है, इसका डाउट किसी ने नहीं पूछा है, ठीक है। तो ये दो मिनट भी जो मैं रुकता हूँ, दो मिनट भी जो रख-, रुकता हूँ मैं आप लोग के लिए, उसको भी आप बिल्कुल व्यर्थ कराते हो, टाइम वेस्ट बिल्कुल बराबर से कराते हो आप लोग। अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड आएगा यहाँ पर, पर उसको पढ़ ही नहीं रहे हैं, जो पढ़ रहे हैं वो समझो। अगर कल को मैं बोलूं न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन पढ़ा रहा हूँ, एक ब्लॉक पे फोर्स इक्वल्स टू एम ए लगाया, कोई बच्चा बोले कि सर ग्रेविटी क्यों नहीं लगाई सर, इसके अंदर सर आपने जो है इसके चार्जेस मान के इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स क्यों नहीं लगाया, ऐसी बातें मत करो जो समय व्यर्थ कर दे पूरा आपका।
हाँ कोई डाउट है नहीं, किसी भी बच्चे ने, एक भी बच्चे ने रिलेवेंट कमेंट फिर से नहीं पूछा, ठीक है, प्लीज इसी से रिलेटेड पूछे, कुछ मत पूछे इसके अलावा, ठीक है। चलो यार, सॉफ्ट आयरन कोर क्यों यूज किया ये मैंने ऑलरेडी पढ़ा दिया है, रिवाइंड पे जाके देखो यार। Direction of current last class में ऑलरेडी पढ़ा दिया है, वापस से लास्ट क्लास जाके देखो बच्चों, ठीक है। चलो यार लेट अस मूव अहेड। कोई, कोई भी डाउट ऐसा नहीं था जो इसके अंदर आपका निकला। जिन बच्चों ने प्रीवियस सेशंस मिस करे उनका डाउट लाजमी है यार। देखो कोई भी ऐसा लेक्चर नहीं होता जहाँ जादू से आपको एकदम से चीजें समझ में आने लग जाए। प्रीवियस लेक्चर्स देखने ये परम सत्य है, देख के जरूर आया करो तो आपको फायदा होगा। लेट अस, ठीक है, चलो चलो चलो, let us, let us move ahead. बहुत ही फंडामेंटल चीजें हमने बिल्कुल बारीकी से आपको पढ़ाई है यहाँ पर। वर्किंग देखते हैं जरा, आप कमेंट्स लॉकडाउन कर दें, मैं 15 मिनट बाद जो है कमेंट देखूँगा आपके, ठीक है। When this switch is close to make the strong current pass through the wrapped copper, जैसे आप स्विच को क्लोज करते हो, यहाँ पर की को क्लोज किया आपने, स्ट्रॉन्ग करंट इसके अंदर पास हुआ, ठीक है, इसकी वजह से क्या होगा, इट बिकम स्ट्रांगली मैग्नेटाइज, ठीक है, तो ये स्ट्रांगली मैग्नेटाइज हो जाएगी यहाँ पे। When it is suspended vertically by a strong crane and its lower end is touched with a heavy iron sheet, ठीक है, तो आपने बोला यहाँ पर करंट आप जैसे ही पास करोगे तो ये जो सॉफ्ट आयरन कोर है ये भी मैग्नेटाइज हो जाएगी और सोलेनॉइड का खुद का एक मैग्नेटिक फील्ड होगा, ये दोनों मैग्नेटिक फील्ड मिलके एक वेरी स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड बना रही होगी। अब आपने बोला कि इस पूरे पार्ट को ये क्रेन से कनेक्टेड है, इसको ऐसे लोअर करो और वहाँ पर एक मेटल शीट जो है उसको आप क्या कर सकते हो, स्टक कर सकते हो उसके, ठीक है। तो देखना यहाँ पर its lower end is touched with a heavy iron sheet lying on the ground, it will stick to the sheet. आपने Electromagnet को ऑन किया, जो आपकी यहाँ पर आयरन की शीट थी उसे आपने क्या किया, स्टक कर, उसको चिपका दिया उसके, फिर आपने उसे क्या किया, सेपरेट करके साइड में लेके आए और Electromagnet को आपने ऑफ कर दिया, ठीक है। The crane can easily lift the iron sheet to make the sheet free, the current is switched off, ठीक है। जैसे ही स्विच ऑफ करोगे Electromagnet का इफेक्ट जो है आपका समाप्त हो गया है, ठीक है। एप्लीकेशंस देखते हैं। In factories very strong electromagnets are used with cranes for lifting very heavy iron ingots. Ingots क्या होते हैं? ब्लॉक्स जो होते हैं, ब्लॉक्स को इंगोट्स कहा जाता है, blocks and steel scraps from one place to another, ठीक है। तो यही चीज मैंने अभी आपको बताई, Electromagnet क्या करते हैं, सेपरेशन के लिए काम आते हैं। हैवी ब्लॉक्स को जो है आप एक जगह से उठा के दूसरी जगह रख सकते हो, या फिर जो मेटल की चीजें उसका सेपरेशन कर सकते हो। Second, hospitals they are use for removing small steel splinters. Steel, steel splinters क्या होते हैं, स्टील के बारीक बारीक अगर टुकड़े किसी की आँख में चले जाएँ, ठीक है, from the eyes of a patient. अगर मान लो कोई ऐसा पर्सन है जो स्टील के आजू बाजू बारीक जो स्टील डस्ट उसके आसपास काम कर रहा है, अगर उसकी आँख में स्टील के डस्ट पार्टिकल्स चले जाएँ तो सेपरेट कैसे करेंगे, by the help of this In office and house they are used in electric bells. Electric bells के अंदर इस्तेमाल होता है, मैं आपको बताऊंगा कैसे। To separate iron from muddy impurities in metallurgical industries. तो अगर मड के साथ छोटे-छोटे iron particles, iron powder mix हो जाए तो कैसे सेपरेट करोगे आप, ठीक है। तो ऐसा तो है नहीं कोई छन्नी लेके छान लोगे आप, ठीक है। तो यही जो है एक बढ़िया तरीका है सेपरेट करने का। अब जरा फैक्टर्स देख लेते हैं affecting the strength of electromagnet. Last class में मैंने आपको मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला पढ़ाया था सोलेनॉइड का। सोलेनॉइड का मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला कुछ इस तरह से था, mu naught N I. Mu naught की वैल्यू सब बच्चे जानते हैं, four pi into ten to the power minus seven. N का मतलब क्या है, number of turns per unit length, बहुत काम की चीज, number of turns per unit length. And इसके बाद जो है, इसके बाद जो है आई लिखा हुआ है वो है बच्चों करंट, आई की वैल्यू है करंट। अब देखो इन सब फैक्टर्स पे मैग्नेटिक फील्ड सोलेनॉइड की डिपेंड करता है। अगर आपको Electromagnet की मैग्नेटिक फील्ड बदलनी है तो क्या करना पड़ेगा, देखो यार, पहली चीज number of turns in the coil. If we increase the number of turns in the coil, strength of electromagnet increases. अगर आपने एन बढ़ाया तो ऑब्वियसली बात है यार, अगर एन बढ़ाओगे तो मैग्नेटिक फील्ड बढ़ेगा। Then the current flowing in the coil, current in the coil is increased, strength of electromagnet increases. अगर करंट की वैल्यू जो है इसको बढ़ाते जाओगे तो स्ट्रेंथ भी जो है बढ़ती जाएगी। Then length of air between it pole, its poles, ठीक है, ये चीज बच्चों को बड़ी कंफ्यूजिंग लगती है कि sir what is the meaning of length of air between the poles. कहने का मतलब ये है कि अगर नॉर्थ एंड साउथ पोल दूर दूर हैं तो वो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग Electromagnet नहीं होगी। तो बार मैग्नेट ज्यादा स्ट्रॉन्ग Electromagnet नहीं होती, ज्यादा स्ट्रॉन्ग कौन सी होती है, हॉर्सशू, ठीक है। तो हॉर्सशू मैग्नेट में आप क्या बोलेंगे सर, देखो ये नॉर्थ पोल, ये साउथ पोल, ये डिस्टेंस जो दोनों के बीच का है, this is the distance, yellow colour से जो मैंने मार्क कर रखा है, ये यहां पे छोटा है, वेयर is जो यहां का डिस्टेंस है वो बहुत बड़ा है। तो इसी को इन्होंने length of air between its poles कहा है, ठीक है। So if you reduce the length of air gap between the poles, अगर आप उसे बेंड कर दें तो पोल्स पास में आ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद बोला गया है देन इट्स स्ट्रेंथ इंक्रीजेस, तो स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होती है हॉर्सशू मैग्नेट के पोल्स के बीच में, ठीक है। वेयर एज यहां पर जो है थोड़ी सी वीक हो जाती है। Next, for example if air gap between the poles of a straight bar type electromagnet is quite large, ठीक है, स्ट्रेट वाली के अंदर क्या होता है, क्वाइट लार्ज होता है, तो आपने क्या कर दिया, इसे बेंड कर दिया है इसे, ठीक है। So a bar type electromagnet is not very strong, तो बार टाइप क्या होती है, ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होती है। Then on the other hand the air gap between the poles of a U shaped electromagnet, ये यू शेप्ड आपको Electromagnet दिखाई, ये पोल्स क्या आ गए आपके, बहुत ही पास में आ गए हैं, क्लोज आ गए हैं पोल्स, ठीक है, is small, so it is a very strong electromagnet. तो जैसे जैसे पोल्स पास में आते जाते हैं, बच्चों ध्यान रखना, पोल्स के पास में आने की वजह से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो है, मैग्नेट की जो मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू है वो बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाती है। Then Use of electromagnets are used in, अच्छा uses of electromagnets are used in electric bells, अभी पढ़ाने वाले हैं आपको। टेलीग्राफ्स, टेलीफोन्स, अब देखो टेलीग्राफ्स एंड टेलीफोन्स के अंदर किस तरह से यूज किया जा रहा है ये अपने को थ्योरी में नहीं है, ठीक है। इसका जो है कंस्ट्रक्शन डायग्राम नहीं जानना है अपने को, बस पता होना चाहिए कि टेली, जो टेलीफोन है उसके अंदर भी मैग्नेट को यूज किया जाता है, ठीक है। अगर किसी ने बचपन में अगर, अ, स्पीकर, स्पीकर को तोड़ा होगा, मैंने तो तोड़ा है भाई, ठीक है, स्पीकर को तोड़ के उसके अंदर देखा होगा तो जहाँ से आवाज आ रही होती है उसके पीछे एक बड़ा सा मैग्नेट होता है, ठीक है। तो वहाँ भी वो कुछ ना कुछ तो इस्तेमाल कर रहे हैं मैग्नेटिज्म का। अगर आपको इंटरेस्ट है तो देखो बच्चों अभी मत पढ़ने बैठना, अभी टारगेट अपना एनटीएसई आईजीएसओ है, आप इसमें डिटेल रिसर्च कर सकते हैं कि किस तरह से उन्होंने वर्क किया। बट इलेक्ट्रिक बेल का जो है मैं आपको सिखाऊँगा, that is in the syllabus, ठीक है। And several other instruments, since the magnetization depends on the current flowing through the coil, तो मैग्नेटाइजेशन किस पे डिपेंड कर रहा है? करंट थ्रू द कॉइल। जितनी बड़ी आई की वैल्यू उतना ज्यादा strong magnetic field. It is possible to obtain very powerful electromagnets by increasing the current. Current को बढ़ाओगे मैग्नेटिक फील्ड भी आपका साथ-साथ में बढ़ता जाएगा। आई होप जो है थोड़ा सा जो है फीलिंग आना चालू हुई होगी इस चीज की, ठीक है। नोट इंपॉर्टेंट चीज जो बच्चे बोल रहे थे कि सॉफ्ट आयरन कोर वाली बात जरा देख लो, ठीक है। इसके बाद किसी का कोई सवाल है रिलेटेड टू दिस तो बिल्कुल पोस्ट करना, मैं पढ़ूँगा दो मिनट बाद, ठीक है। Soft iron can be easily magnetize even by a weak magnetic field. तो अगर मान लो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड वीक थी, ठीक है, तो आपने एक सॉफ्ट आयरन कोर रखा, इसके अंदर जो पार्टिकल्स थे वापस से वही दिखा रहा हूँ यार, देखो बहुत अच्छी क्लैरिटी हो जानी चाहिए आपके बाद। ऐसे जो इसके अंदर, अ, जो पार्टिकल्स थे वो ऐसे रैंडमली अरेंज थे, रैंडम अरेंजमेंट था इसके अंदर। आपने बोला कि सर एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड ये रही, ठीक है, ऐसे थी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, ऐसे थी, ये एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड आपने दिखाई। अगर ये एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड अगर वीक भी है, वीक मैग्नेटिक फील्ड की वजह से भी ये खटाखट ऐसे अरेंज हो जाते हैं फटाफट से, ऐसे ऐसे ऐसे, ठीक है। तो ये जो है आफ्टर मैग्नेटाइजेशन ऐसे हो जाते हैं। ये आफ्टर मैग्नेटाइजेशन का मैंने आपको पिक्चर यहाँ पर दिखा दिया है, आफ्टर मैग्नेटाइजेशन ऐसे दिखाई देंगे। आई होप बात समझ में आएगी। Whereas steel can be magnetized only by a strong magnetic field. अगर स्टील को मैग्नेटाइज करना है तो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग होनी चाहिए। सॉफ्ट आयरन कोर फटाफट से वीक से भी ऐसे फटाफट से ऐसे अपना जो है मैग्नेटाइज कर लेता है अपने आप को। आई होप बात समझ में आई होगी। जरा इससे रिलेटेड अगर इन चित्रों से रिलेटेड कोई डाउट है तो पूछो यार। बेटा एचसीबी के डाउट्स डिस्कशन की क्लास रखी जाएगी, अभी अभी पहले ये पढ़ लो, कभी भी लेक्चर के बीच में ऐसे बीच में डिस्टर्ब मत करो, है ना यार।
आ, बेटा अगर पोल्स जो है अगर ऐसे फार हैं, पोल्स अगर फार अपार्ट हैं एक दूसरे से, तो इनके बीच का डिस्टेंस बड़ा है, इनके बीच का डिस्टेंस बड़ा है, तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड जो है in comparison to U shaped magnetic field कम होती है, ठीक है। How to make an iron core a permanent magnet. देख बेटा क्या होता है, अगर लंबे समय तक उसकी मैग्नेट आपने जो है, अगर मान लो आपने एक सॉफ्ट आयरन कोर की जगह यहाँ पर स्टील रख दिया, देखना ध्यान से, स्टील रख दिया, अब स्टील के अंदर क्या होता है, धीरे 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 धीरे, मैंने आपको पढ़ा है स्टील की प्रॉपर्टी यहाँ लिखा हुआ है, steel can be magnetise only by strong magnetic field. Strong magnetic field से धीरे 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 मैग्नेटाइज किया, अब इसको हटा के बाहर रख दो, सॉफ्ट, सॉफ्ट आयरन कोर की जगह आपने क्या यूज किया यहाँ पर, स्टील, उसको हटा के बाहर रख दो। अब स्टील के अंदर रैंडम अरेंजमेंट्स होने में भी समय लगता है, तो अगर आप जो है सोलेनॉइड के अंदर स्टील डाल देते हो तो वो परमानेंट मैग्नेट जो है उसकी तरह बिहेव करने लग जाते हैं, बहुत लंबे समय तक उनका मैग्नेटिज्म रहता है। वेयरएज अगर आपने सॉफ्ट आयरन कोर को इसके अंदर इंसर्ट कर रखा है, सॉफ्ट आयरन कोर को इसके अंदर डाला है, तो वो एकदम फटाफट से जो है स्ट्रॉन्ग मैग्नेट बन जाते हैं और करंट ऑफ करते ही वापस बैक टू दी नॉर्मल हो जाते हैं, ठीक है। पोल्स 90 डिग्री पे है तो कोई दिक्कत नहीं बेटा, ये देख 90 डिग्री पे पोल्स आ गए, कोई दिक्कत नहीं, ये हो गए, क्या दिक्कत है इसमें, ये बार मैग्नेट से थोड़ा सा स्ट्रांग हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, सही बात है बेटा। Resistance is inversely proportional to magnetic strength of electric magnet. बेटा प्लीज इसी टॉपिक से रिलेटेड रहो ना यार। प्रॉपर्टी है सॉफ्ट आयरन कोर की, मैंने बता दी थी एक बार। एसएचएम अपने आप समय पे आ जाएगा। बुक्स जो है बेटा टेलीग्राम पे पूछना, यहाँ नहीं बता सकते अभी। एसएचएम नहीं हुआ कोई, कोई फिर यार रिलेवेंट डाउट्स यार, कित-, बच्चों हाथ जोड़ रहा हूं, आप लोग किसी काम की चीज पूछ ही नहीं रहा कोई भी यार। नए रिसर्च है ना, बहुत ही बढ़िया यार, ठीक है, थैंक यू यार। राउंड मैग्नेट में क्या होगा, राउंड मैग्नेट के अंदर जो है आपका जो है, देखो राउंड मैग्नेट में ऐसा नहीं हो सकता कि अगर एक मैं बोलूं कि नॉर्थ भी यही है साउथ भी यही है, एक साइड जो है आपका नॉर्थ बनेगा, एक साउथ, एक साइड साउथ बनेगा। वो कैसे डिपेंड करेगा कि उसको जब आपने मैग्नेटाइज किया था तो ओरिएंटेशन कैसे हुए थे। अगर ओरिएंटेशन ऐसे हुए थे तो उधर नॉर्थ बन जाएगा, ऐसे अगर ओरिएंटेशन, अगर ओरिएंटेशन इधर हुए थे तो इधर बन जाएगा, ठीक है। काम की चीज, काम की चीज पूछो यार। SCB is enough for NECGS physics, बेटा सब टेलीग्राम पे पूछ लेना ये चीजें, है ना। सौरभ यही तो बता रहा हूं मैं कि सॉफ्ट Electromagnet इंपॉर्टेंट है, तुम वही चीज दोबारा लिख रहे हो, इंपॉर्टेंट है क्या?
चलो यार कमेंट्स जो है इसके ऊपर जो है थोड़ा सा वापस लगाम लगाओ जाओ, अपन जो है कमेंट्स पे नहीं ध्यान दे रहे हैं, फिर से बता रहा हूं मैं। हाँ कोई डाउट है नहीं यार, वैसे भी बस लिखे जा रहे हैं, धमाधम लिखे जा रहे हैं। अरे यार दोस्तों इतना मत लिखो चैट बॉक्स में। अगर आपको ऐसा लग रहा है आपको कोई डाउट है और जो इसमें पढ़ाया ही नहीं गया है तो प्लीज टेलीग्राम पे आप संपर्क कर लेना, कॉन्टैक्ट नंबर पे कर लेना संपर्क। अभी जो है इसको कंटिन्यू करने देते हैं, ठीक है। Let us move ahead. अब देखो डिफरेंस देखते हैं मैग्नेट, बार मैग्नेट जो परमानेंट मैग्नेट है एंड Electromagnet है। तो बार मैग्नेट जो है इस, इसके अंदर क्या कह सकते हैं, बार मैग्नेट पहली चीज परमानेंट मैग्नेट है। Electromagnet क्या होती है बच्चों, आपकी टेम्परेरी मैग्नेट होती है, ठीक है। Its magnetism is only for the duration for which current pass through it. जब तक करंट पास होगा तब तक Electromagnet मैग्नेट रहेगी। Once the current is switched off, now it is again back to the normal thing, ठीक है। Magnetism of an electromagnet can be switched on और स्विच्ड ऑफ एज डिजायर्ड, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज, ये परमानेंट है, ये टेम्परेरी मैग्नेट है electromagnet. Second, permanent magnet produces a comparatively weak force of attraction. Permanent जो होती है जनरली वीक होती है एंड जो Electromagnet होती है जनरली स्ट्रांग होती है, क्योंकि यहां पर आप क्या कर सकते हो, करंट को बड़ा बढ़ा के बड़ा बढ़ा के आप मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू इंक्रीज कर सकते हो। Next, strength of permanent magnet can be changed. यहां की स्ट्रेंथ जो है can not be change. Permanent magnet जितनी स्ट्रेंथ है उतनी ही रहेगी, वो बदल नहीं सकते हो आप। वेयर इज अगर Electromagnet आपने ली है तो इसकी जो स्ट्रेंथ है उसको आप चेंज कर सकते हो, कैसे? By increasing the amount of current और by increasing the number of turns, तो ये बदल सकते हो। Next, north south polarity of a permanent magnet is fixed. अगर परमानेंट मैग्नेट आपने ली है तो उसका जो है नॉर्थ जो है वो नॉर्थ ही रहेगा, साउथ साउथ ही रहेगा। वेयर इज Electromagnet में क्या है यार, बैटरी की जो पोलैरिटी है बदलो यार, देखो ध्यान से, अगर इस बैटरी को ऐसे की जगह ऐसे लगा दो, इधर प्लस इधर नेगेटिव, तो करंट उल्टा जाएगा, करंट उल्टा जाएगा तो नॉर्थ की जगह साउथ आ जाएगा, साउथ की जगह नॉर्थ आ जाएगा। तो Electromagnet में आप पोलैरिटी को बदल सकते हो, वेयर इज परमानेंट मैग्नेट में नहीं बदल सकते हो। ये कुछ बातें जो मैंने कही थी, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। कोर्सिविटी, रिटेंटिविटी, मैग्नेटिक सस्पेक्टिबिलिटी और सॉफ्ट आयरन कोर की जो चीजें हैं, प्लीज इसे ध्यान से देख लें, ये बहुत काम की चीज है। ये नाइन टेंथ के लेवल पे, आईजीएसओ के लेवल पे बहुत सारी बातें नहीं बताई जाती है। प्योरली जो है आपकी ट्वेल्थ की जो चीजें हैं, थोड़ी सी चीजें समझ लेते हैं जिससे कि अपने को अच्छे से समझ में आए। अब देखो, हर चीजों की कुछ ना कुछ प्रॉपर्टी होती है हर मटेरियल की। तो सॉफ्ट आयरन कोर की प्रॉपर्टीज मैंने नीचे लिख रखी है, पहले समझते हैं ये प्रॉपर्टीज का नाम क्या है और उनको कैसे डिफाइन किया जाता है। कोर्सिविटी क्या है? कोर्सिविटी को कहा गया है it is the intensity of the applied magnetic field required to reduce the magnetization of a given material to zero. अगर मान लो कोई मटेरियल है, ठीक है, उसकी कुछ मैग्नेटिज्म ऑलरेडी थी, तो आप क्या करोगे, देखो यार एक मैग्नेट थी, उसकी ऐसी मैग्नेटिज्म थी, सारे पार्टिकल्स उसके अंदर ऐसे थे, ऐसे थे, ऐसी Magnetism थी, यहाँ नॉर्थ था उसका, यहाँ साउथ था। अब आपको क्या करना है, intensity of the applied magnetic field. Applied magnetic field कौन सी होगी, एक्सटर्नल। एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड जो है आपने ऐसी अप्लाई करी to reduce the magnetization of a given material to zero. तो आपको क्या करना है, ऐसी मैग्नेटिक फील्ड लगाओ उल्टी डायरेक्शन की, बी एक्सटर्नल को ऐसा उल्टा लगाओ, ऐसा लगाओ, जिससे कि अब इनका ओरिएंटेशन चेंज होने लगे। चेंज होते होते वो ऐसा ऐसा होना चाहेंगे, ओरिएंटेशन के बाद ऐसे होना चाहेंगे। जैसे ही चेंज होते होते ऐसे रैंडम हो जाए आप उसको बंद कर दें, रैंडम होते ही बंद कर दें इनके अरेंजमेंट को। So in other words to coerce the material to surrender its magnetization. अब आप बहुत इजीली बता सकते हैं कि यार अगर सॉफ्ट आयरन कोर है, सॉफ्ट आयरन कोर क्या पढ़ाया था सर ने कि जैसे ही करंट बंद करोगे अपने आप रैंडम हो जाता है, फटाफट से रैंडम हो जाता है। वेयर एज परमानेंट magnet अगर आपने स्टील के थ्रू बनाई है तो वो बहुत ज्यादा समय लेती है, ठीक है। तो सॉफ्ट आयरन कोर के लिए कोर्सिविटी क्या होनी चाहिए, हाई होनी चाहिए, लो होनी चाहिए, ठीक है। इसने क्या बोला है, intensity of applied magnetic field required. Soft iron core के लिए कोई भी मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी रिक्वायर्ड ही नहीं है उसे डीमैग्नेटाइज करने के लिए, फटाफट से डीमैग्नेटाइज हो जाती है। तो कोर्सिविटी जो है ये डीमैग्नेटाइजेशन से रिलेटेड है। तो सॉफ्ट आयरन कोर के लिए क्या होगा, लो कोर्सिविटी होगी, यही चीज लिख रखी है आपने, less coercivity of soft iron, please ध्यान रखें। देन रिटेंटिविटी, रिटेंटिविटी से कुछ कुछ चीजें दिमाग में आ रही है कि रिटेंशन की कैपेबिलिटी, कि कौन कितना रिटेन कर सकता है, जरा देखते हैं। So retentivity is the capacity of an object to retain magnetism after the action of the magnetized force has ceased. तो अगर मैग्नेटाइज करने वाला फोर्स अगर हटा दें, हम बंद कर दें, तो कितनी देर तक वो जो है उसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड रहने वाली है, ठीक है। तो आप कह सकते हैं यहां पर low retentivity of soft iron core. आप, मैंने आपको बताया था जैसे ही मैग्नेटिक फील्ड बंद कर दोगे तो वो तो वापस से जो है डिस्टेबलाइज हो जाएगी। तो यहां पर इसका जो है रिटेंटिविटी एंड कोर्सिविटी दोनों लो है, सॉफ्ट आयरन कोर की रिटेंटिविटी एंड कोर्सिविटी दोनों लो है। Then next magnetic susceptibility, it is a measure of how much a material will become magnetized in an applied magnetic field. तो कितना एक मटेरियल मैग्नेटाइज हो सकता है, आपको पता है सॉफ्ट आयरन कोर बिल्कुल एकदम जबरदस्त मैग्नेटाइज हो जाती है, तो मैग्नेटिक सस्पेक्टिबिलिटी क्या होगी इसके लिए, हाई होगी, ठीक है, तो हाई सस्पेक्टिबिलिटी। तो इन प्रॉपर्टीज की वजह से हम सॉफ्ट आयरन कोर को यूज करते हैं। How about the steel, steel के अंदर क्या होता है बच्चों, देखो इसकी बात करो, कोर्सिविटी, ठीक है, the intensity of the applied magnetic field to required to reduce the magnetization of a given material to zero. तो इसकी स्टील के अंदर कोर्सिविटी क्या होगी, high coercivity, high coercivity, high coercivity यहां पर बोल सकते हैं हम। देन इसके बाद इसकी अगर रिटेंटिविटी की बात करें, capability on object to retain magnetism, इसके अंदर बहुत समय तक Magnetism रहता है, तो ये हाई रिटेंटिविटी है, जरा इसकी बात करते हैं। Magnetic susceptibility is a measure of how much a material will become magnetized in an applied magnetic field. अब ये क्या होता है, मैंने आपको समझाया था स्टील धीरे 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 मैग्नेटाइज होता है, बहुत समय लेता है, तो आप कहेंगे लेस सस्पेक्टिबिलिटी, ठीक है, ससेप्टिबिलिटी, ठीक है। तो आप ये चीज लिख के यहां पर बता सकते हैं, लेस इसकी वैल्यू है यहां पे। तो ये चीज आपकी यहां पर निकल के आई, यहां पर निकल के आई। तो जो सॉफ्ट आयरन कोर है उससे बिल्कुल उल्टा स्टील है। तो बच्चों ध्यान रखना, आपकी डिजायर्ड ये प्रॉपर्टी है कि उसकी जो है कोर्सिविटी कम होनी चाहिए, रिटेंटिविटी कम होनी चाहिए और सस्पेक्टिबिलिटी ज्यादा होनी चाहिए। इसका मतलब जो है जैसे ही करंट बंद करो फटाफट से रैंडम हो जाना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज फटाफट से रैंडम हो जाना चाहिए, ये रहा। और उसको जो है मैग्नेटाइज करने के लिए, डीमैग्नेटाइज करने के लिए ज्यादा एफर्ट्स नहीं लगने चाहिए, फटाफट डीमैग्नेटाइज आपने कर दिया। और उसके अलावा सस्पेक्टिबिलिटी बहुत जो है यहां पर कहा गया है measure of how much material will become magnetize, तो फटाफट से मैग्नेटाइज हो जाती है सॉफ्ट आयरन कोर और फटाफट से डिस्टेबलाइज हो जाती है। तो सारी बातें ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें बताइए, कुछ डाउट है तो पूछो यार, ठीक है। कोर्सिविटी वंस मोर, बेटा देख कोर्सिविटी वंस मोर तेरे को यहां पर एक्सप्लेन कर देता हूं, बहुत सिंपल सी चीज है। कोर्सिविटी क्या है, अगर आपने मैग्नेटिक फील्ड उल्टी लगाई है, ठीक है, ये देखना, ये ऐसे मैग्नेटाइज्ड था, एक मैग्नेटिक मटेरियल था, इसको अगर आपने क्या किया मैग्नेटिक फील्ड को उल्टा लगाया है तो ये धीरे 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 ऐसे उल्टे डायरेक्शन में जाने लगेंगे। तो आप क्या कर रहे हो, एक तरह से इसको डीमैग्नेटाइज कर रहे हो। तो जहां पर डीमैग्नेटाइज जो है क्विकली हो जाता है, ठीक है, वो लेस कोर्सिविटी वाला होता है। तो देखो ये लेस कोर्सिविटी मैंने बोला, देखो it is the intensity of the applied magnetic field required to reduce the magnetization of a given material to zero. तो यहां पर अगर सॉफ्ट आयरन कोर है तो आपको intensity of external magnetic field बहुत कम लगानी पड़ेगी, आसानी से डीमैग्नेटाइज हो जाएगा, तो आप कहेंगे लेस कोर्सिविटी। आई होप समझ में आया होगा। सर अगर कोर मटेरियल परमानेंट मैग्नेट हो तो, परमानेंट मैग्नेट हो तो Electromagnet पढ़ने का कोई फायदा ही नहीं है बेटा यार, पढ़ Electromagnet रहे हैं तो आपका जो है नुकसान हो जाएगा यहां पर, है ना, रचित गलत हो जाएगा यार, ठीक है। कोर्सिविटी एक बार दोबारा बता दिए, इसके क्वेश्चंस नहीं है बेटा, थ्योरेटिकल चीज है पूरी की पूरी। ये देखो इलेक्ट्रिक बेल कैसे वर्क करती है, जरा देखते हैं यहाँ पे। इलेक्ट्रिक बेल देखो, इलेक्ट्रिक बेल जो है आईसीएसई बोर्ड के बुक्स में दे रखी है, तो बहुत ध्यान से समझना इसको बच्चों कैसे वर्क करती है। इसके अंदर मटेरियल क्या क्या है देखो यहाँ पर, main parts of the bell are horseshoe electromagnet having a soft iron core, ठीक है। तो ये देखो, ये आपको दिख रही होगी हॉर्स शू मैग्नेट, ये रही, ये रही, देखो ये मार्क करके दिखा देता हूं, ये रही, ठीक है। फिर रब भी कर दूंगा मैं, सिर्फ मार्क करने के लिए आपको दिखा रहा हूं। सॉफ्ट आयरन कोर के ऊपर जो है ये एक Electromagnet दिख रही है यहाँ पर। Soft iron armature A, armature किधर है देखो ध्यान से यार, आर्मर्चर आर्मर्चर आर्मर्चर, ये ए, ये आर्मर्चर कहलाया जाता है, ठीक है।
ये वाला, ये डंडा है यहाँ पर, ऐसे डंडा लगा हुआ है, ऐसा खड़ा हुआ, ये आर्मर्चर है। देन इसके बाद हैमर एच, हैमर तो ऊपर ही दिख रहा है, ये रहा, ये हथौड़ा है, ये आके टकराएगा इसको, ठीक है। देन अ गोंग, गोंग क्या है जिसके ऊपर ये हिट करने वाला है, ये रहा गोंग, ठीक है। देन और metallic spring strip S S, metallic strip कहाँ है, ये देखो यार एस एस, यहां पर मेटेलिक स्ट्रिप जो है ये एस एस डैश ऊपर वाली, तो नीचे वाली जो है उसको हम कह रहे हैं नीचे वाली, तो प्लीज ध्यान से देखना, मेटेलिक स्ट्रिप ये रही एस एस, ठीक है, एक स्ट्रिप है ऐसे के ऐसे सीधी। देन इसके बाद एडजस्टिंग स्क्रू एस डैश, ये एडजस्टिंग स्क्रू है एस डैश यहाँ पे, ठीक है। तो पूरा मैकेनिज्म क्या होगा अभी मैं आपको समझाऊंगा पूरा। स्विच लगा हुआ है के यहां पर एंड बैटरी, ठीक है। स्विच कहां है यहां पर ध्यान से देखें, ये रहा सर स्विच, ये बैटरी लगी हुई है। तो इसका वर्किंग किस तरह से यहां पर हो रहा है ये जरा बहुत ध्यान से समझे आप। तो आप क्या बोलेंगे सर, देखो सबसे पहले अगर डायग्राम खुद से बना लोगे तो बहुत इजीली समझ में आ जाएगा। आप बोलो सर मैंने एक ये Electromagnet को ऐसे रखा, ठीक है, सॉफ्ट आयरन कोर है, ठीक है, ये मैग्नेट नहीं है बच्चों, ये मैग्नेट नहीं है, ये सॉफ्ट आयरन कोर है यू शेप के अंदर, ठीक है। अब आपने क्या किया सर, इसके ऊपर वाइंडिंग करनी है मुझे, वायर पे वाइंडिंग करनी है, तो वाइंडिंग करने से पहले इसको सफाई कर लेते हैं थोड़ी सी, जरा अच्छे से समझो। वहां पर सॉफ्ट आयरन कोर आपने रखा, अब इसके ऊपर जो है रैप करोगे, वायर को रैप करोगे, कैसे कर रहे हो, ठीक है। आपने देखा सर ये बाहर से ऐसे जा रहा है, ठीक है, फिर ये पीछे चला जाता है यहां से, फिर ये ऐसे आता है, फिर पीछे चला जाता है, फिर ऐसे आता है, ठीक है। इन्होंने यहां से इसे ऊपर पास करा दिया तो हम भी ऊपर पास करा देते हैं एक सेकंड, ठीक है। तो ये जो है यहीं से ऐसे ऊपर भेज दो, सीधा ऊपर भेज दो, ये ऐसे ऊपर चला गया। उसके बाद क्या है, यहां की जो रैपिंग है ऐसी, ठीक है, ऐसे रैप कर दिया पूरा का पूरा, ठीक है। इसके बाद जो वायर है यहीं से बाहर निकला, तो प्लीज ध्यान दें, ऐसे निकल के ये यहीं से चला गया ऐसा, ठीक है। तो इसे थोड़ा सा ठीक कर ले, तो ये जो वायर है ऐसे, ये वाइंडिंग जो आपने करी ना, इस वाइंडिंग का बहुत इंपॉर्टेंट खेल है यहाँ पे। तो इस तरह से जो है आपने इसे वाइंडिंग दिखाई। अब देखो ये वायर जो है आपने इसे वाइंड कर दिया, इसकी वजह से इस तरह से आपको पैटर्न रखना है। ये वाइंडिंग में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो आपको ध्यान रखनी है वो ये है कि यार अगर ये यहां से मुझे दिखाई दे रहा है, देखो यार बच्चों करंट ऐसे गया यहां से, करंट कैसे दिखाई देगा यहां पर सर, ये ऐसा दिख रहा है, ऐसा दिख रहा है, ये क्या है सर, ये क्लॉकवाइज दिख रहा है मुझे, ऐसा बनता हुआ क्लॉकवाइज, तो ये क्लॉकवाइज है तो यहां साउथ पोल बनेगा। सर अब हमें इस तरह का पैटर्न यहां पे रखना है, कुछ इस तरह का पैटर्न रखना है कि यहां का जो करंट है, ये जो वायर है यहाँ पर डॉटेड वायर होना चाहिए था, ये पीछे से आता हुआ ऐसा, तो इसको जरा ध्यान से दोबारा बना के देखो यार, ये वायर ऐसे आया ऊपर से ऐसा, ठीक है। इसके बाद नीचे से निकल के ये।
ऐसा, फिर ये ऐसा। अगर यहाँ पे देखोगे तो ऐसे पीछे से ऐसे आ रहा है, एंटी क्लॉकवाइज आ रहा है, नॉर्थ बन रहा है। So that is the most important thing कि आप वाइंडिंग ऐसे करो। देखो यहाँ पीछे से ले जाके इसकी वाइंडिंग को इसके ऊपर से निकाला है, कुछ इस तरह से वाइंडिंग करो कि एक साइड साउथ बने एक साइड नॉर्थ बने। अगर दोनों साइड साउथ साउथ बन गया तो गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। ऐसा नहीं करना है अपने को, वाइंडिंग कुछ इस तरह से रखनी है वायर की। ये ट्रिक अपने को इस्तेमाल करनी है कि एक जो है साउथ बने, एक जो है यहां पर नॉर्थ पोल बने। अब क्या है, आपने यहां पर देखा है कि ये जो है मेटेलिक स्ट्रिप आपने यहां लगा रखी है, तो मेटेलिक स्ट्रिप को यहां पर दूसरे कलर से, ग्रीन कलर से ड्रॉ करके आपको दिखाते हैं कि सर ये एक मेटेलिक स्ट्रिप ये ऐसे लगा रखी है, ठीक है। सर इसके ऊपर जो है ये हैमर जो है ये इस तरह से कनेक्टेड था, तो हैमर जो है, हैमर का कनेक्शन दिखाने के लिए रेड कलर का हैमर जो है वापस इस्तेमाल करते हैं। सर ये ऐसे जो है यहां पर ये ऐसे ऊपर गया यहां तक, ठीक है, फिर ये ऐसा, अरे दोस्तों ठीक है कोई दिक्कत नहीं, ये जो है ऐसा, ये ऐसा आपने दिखाया, ये चीज ऐसे लगी हुई थी यहाँ पे। देन इसके बाद आपने क्या किया, आगे गोंग दिखाया, यहां पर बहुत बड़ा सा गोंग लगा हुआ है, ठीक है। अब ये देखो यहाँ मैकेनिज्म क्या है, मैकेनिज्म किस तरह से ये वर्क कर रहा है, इसका मैकेनिज्म बिल्कुल ध्यान से देखने की कोशिश करना कि सर ये जो है ये इस तरह से है पीछे की तरफ, एंड यहां पर जो है ये ऐसे सरफेस ऐसे टच कर रही है, ठीक है। अब देखो यहाँ हो क्या रहा है, प्लीज इसके वायर के जो कनेक्शन है इसको देखने की कोशिश करो। इसके वायर के कनेक्शन जो है अगर आप इन्हें समझ जाओगे तो काम बहुत आसान हो जाएगा। हम वायर के जो कनेक्शंस हैं वो येलो वायर से ड्रॉ, ड्रॉ करते हैं। देखो ध्यान से, आप बोलोगे सर ये जो वायर है वो इससे कनेक्टेड था यहाँ पे, ठीक है, फिर ये गोला है इससे कनेक्टेड है यहाँ पे, फिर ये वायर ऐसे गया नीचे, ये बैटरी में लगा, ये की में लगा, इसके बाद ये ऐसे ऊपर आया, ये इस गोले में लगा, फिर ये वायर यहाँ के ऐसे कनेक्टेड है, ठीक है, और जो है ठीक है, अच्छा ये इधर से, सॉरी इसे ठीक करें, ये जो ऐसे लगाया था आपने, आपने बोला कि सर ये जो वायर है अब आगे कैसे कनेक्टेड है वो भी दिखा देते हैं। येलो कलर से पूरा का पूरा कनेक्शन बता रहा हूं मैं। आप बोले सर ये यहां से नीचे से ऐसा कनेक्टेड है, ऐसा, ठीक है, और ये जो वायर ऊपर से ये निकला ये पीछे से आता हुआ इसके अंदर ऐसा ऐसा कनेक्ट हो रहा है, ठीक है। अब क्या होगा इसके अंदर बच्चों ध्यान से देखना, करंट इसके अंदर ऐसे फ्लो स्टार्ट करेगा, करंट ऐसे फ्लो कर रहा है, करंट ऐसे गया, करंट के जाने की वजह से, करंट के जाने की वजह से क्या हुआ, एक नॉर्थ पोल बना, दूसरा साउथ पोल बना। बिना करंट के यहां पर पोलरिटी नहीं आ सकती थी। अब करंट यहां से फ्लो करता हुआ इस तरह से गोल गोल घूमता हुआ यहां से बाहर निकल के वापस रिटर्न यहां पे आ गया, एंड ऐसे सर्किट के अंदर कंप्लीट करंट घूम गया, ठीक है। अब क्या हुआ, ये नॉर्थ एंड साउथ यहां बन गए। नॉर्थ एंड साउथ बनने की वजह से ये जो हैमर वाला जो ये था, ये हैमर वाला जो था, यहां पर देखो आपने इसको स्टेटमेंट में कैसे लिखा है ये, और मेटेलिक स्प्रिंग स्ट्रिप एस एस, तो ये जो है एस और एस ये मेटल का है, यहां से लेके यहां तक ये जो है ये मेटल का है।
अब क्या होगा, ये स्प्रिंग का है, स्प्रिंग का मतलब जो आराम से वापस अपनी पोजीशन पे आ चुके। जैसे ही इसके अंदर करंट जाएगा ये इसकी तरफ आएगा, अट्रैक्ट होगा, ये मेटल का है, अट्रैक्ट होगा और नॉर्थ साउथ पे आके चिपकेगा। इसके चिपकते ऊपर ये इसको हिट करेगा तो एक घंटी की आवाज आती है, बटन दबाते टिंग करके, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, आप जो सर्किट के अंदर करंट भेज रहे हैं ये कौन सा वाला करंट है, this is alternating current. Alternating current क्या करता है, अपनी वैल्यू को जो है ऑल्टरनेटिंग करंट ऐसे दिखाई देता है, ध्यान से देखना बच्चों, ऑल्टरनेटिंग करंट जो है आपका इस तरह से दिखाई देता है, ये रहा, ये करंट वर्सेस टाइम का ग्राफ मैंने आपको बता दिया यहां पर बना के, ठीक है। अब ये वैल्यू जो है करंट की वैल्यू एकदम से जीरो होगी, जैसे ही करंट की वैल्यू जीरो होगी आप क्या बोलोगे, सर ये नॉर्थ साउथ गायब हो गए उस मोमेंट के लिए, और उस मोमेंट पे क्या होगा, ये वापस पीछे आ जाएगा, ठीक है। मैग्नेटिक इफेक्ट जो है बिल्कुल खत्म हो गया है और ये जो है इन दोनों के बीच का अट्रैक्शन खत्म हो गया है। अब जैसे ही करंट ऐसे नेगेटिव साइकिल में गया, पॉजिटिव से नेगेटिव, तो नेगेटिव करंट में क्या होगा, ये साउथ की जगह यहां पर नॉर्थ बन जाएगा और नॉर्थ की जगह साउथ बन जाएगा। क्यों बन जाएगा? बिकॉज करंट का डायरेक्शन उल्टा हुआ, करंट का डायरेक्शन उल्टा हुआ तो यहां क्लॉकवाइज की जगह क्या हो गया, एंटी क्लॉकवाइज, और यहां एंटी की जगह क्या हो गया, ऊपर क्लॉकवाइज हो गया। तो करंट का डायरेक्शन बदला, इससे पोलरिटी भी रिवर्स हो जाती है, पोलरिटी ऊपर साउथ हो गई, नीचे पोलरिटी नॉर्थ हो गई। बट मेटल स्ट्रिप को इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। मेटल स्ट्रिप क्या बोलेगा, यार है तो मैग्नेट ही, और वो तुरंत वापस अट्रैक्ट हो जाएगा और एक कोलिजन होगा, कोलिजन की वजह से वापस से ये बेल बजेगा। तो दैट इज हाउ बच्चों Electromagnet इस तरह से वर्क कर रही होती है। तो प्लीज इसकी जो थ्योरी है डिटेल में, जो भी बातें मैंने आपको वर्बली बताई, ये आईसीएसई की जो बुक्स हैं इसके अंदर पूरी थ्योरी इसके अंदर प्रोवाइड कर रखी है। जो भी चीजें मैंने आपको वर्बली बताई सारी थ्योरी वहां लिखी हुई है, और ये जो है मैंने अपने चैनल पे अवेलेबल भी करा रखी है बुक्स, तो आप वहां से बिल्कुल पढ़ सकते हैं। इंपॉर्टेंट चीज, ये जो चीज मैंने अभी आपको बताई, if an AC source is used in place of the battery, core of the electromagnet will get magnetized, but the polarity at its end will change. आपने बोला कि जहां नॉर्थ था वहां साउथ, जहां साउथ था वहां नॉर्थ, ऐसे रिवर्स हो जाएगा। Since attraction of armature does not depend on the polarity of the electromagnet, ये डिपेंड नहीं करेगा कि पोलरिटी क्या है। भाई आपका जो स्ट्रिप है वो तो मेटल स्ट्रिप है, आयरन का बना हुआ है, और जो मैग्नेट है उसका चाहे नॉर्थ हो या साउथ हो वो तो अट्रैक्ट ही होगा हमेशा, ठीक है। So the bell will still ring on pressing the switch के। तो ऑल्टरनेटिंग करंट की वजह से कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, नॉर्थ की जगह साउथ आ गया है, साउथ की जगह नॉर्थ आ गया है, ये बेल फिर भी हिट करेगी। तो प्लीज आईसीएसई बोर्ड्स की बुक का इस्तेमाल करें इसको डिटेल में पढ़ने के लिए। अच्छा खासा लंबा session मैंने आप लोगों के लिए रखा था पूरा, ठीक है, आ, पूरा session रखा था आपका, ठीक है। पीडीएफ सारे लेक्चर नोट्स की आपको मिल जाएगी, टेंशन मत लो, ठीक है। आई होप मजा आया होगा। तो बच्चों से सबसे रिक्वेस्ट है, बहुत सारे बच्चे सेशंस देखते हैं और सेशंस के बीच में, सेशंस के बीच में जो है वो बहुत ज्यादा कमेंट्स को यूज करते हैं, ठीक है। आपके कमेंट्स कर्टेल हों जिससे कि आप अच्छे से पढ़ पाएं, इसलिए मैंने कमेंट्स पढ़ना ही बंद कर दिया है, ठीक है। आप जो है यहां पर टेलीग्राम पे और कॉन्टेक्ट नंबर पे बिल्कुल बात कर सकते हैं। मैंने कमेंट पढ़ना बहुत रिड्यूस कर दिया है आप लोग का, बिकॉज मैंने ऑब्जर्व किया है।
ये करंट टॉपिक से रिलेटेड कमेंट्स आते ही नहीं है, <laughs> strategy वाले ही कमेंट्स हमेशा चलते रहते हैं हमेशा। आर ए लाइव कोड जो है एकदम परम सत्य है, super cool super awesome code, इसको इस्तेमाल करते हुए Unacademy का आप Subscription ले। नेक्स्ट क्लास में जो है मैं आपके लिए जो है फोर्स जो है अब नेक्स्ट सेक्शन पे मूव करूंगा, फोर्स आपको बिल्कुल यहां पढ़ाने वाला हूं। And do like the video, अगर आप वीडियो लाइक करते जाएंगे तो हम इसी तरह से और मोटिवेटेड होकर वीडियोस बनाते जाएंगे। Thank you बच्चों, thank you guys, bye bye.